फ्रेंड्स, I hope आप लोग मस्त होंगे, अपने अपने कामों में व्यस्त होंगे। आप लोग कैसे हो? और आप लोग के सामने मैं न्यू video लेके आ गई हूँ। तो ये रिक्वेस्टेड video है, मेरे एक फ्रेंड्स हैं, उन्होंने बोला था कि दी dark spot बहुत ज़्यादा हो गई है, जिसको हिंदी में छाइयाँ बोलते हैं, छाइयाँ। और बहुत सारे बहुत सारी ऐसी लेडीज़ है जो थर्टी की उम्र पार करते ही छाइयाँ आ जाते हैं, ब्लैक ब्लैक स्पॉट आ जाते हैं स्किन पे। तो जो कॉस्मेटिक प्रोडक्ट है वो तो मार्केट में अवेलेबल है ही, वो तो आप ले भी सकते हो। और I think मैंने इस dark spot के बारे में दो video मैंने अपने चैनल पे दे ही दिया है। एक शॉर्ट video है फ्रेंड्स और एक थोड़ी सी मैं ट्रिप मैंने फाइव टिप बताया है dark spot के बारे में। अगर आप लोग न्यू हो मेरे लिए तो प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब करें, लाइक करें, comment करें। और अगर न्यू है मेरे लिए तो सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन की घंटी को ऑल पे प्रेस कर दे, ताकि मेरी जो भी न्यू न्यू video है आप लोगों तक जल्द से जल्द पहुंच पाए। अब मैं video को ज़्यादा लेंदी नहीं करूंगी, ज़्यादा बढ़ाऊंगी नहीं। मैं जो टॉपिक है, जिस टॉपिक के लिए मैंने video में आई हूँ, वो टॉपिक आप लोग से शेयर करती हूँ। तो जो छाइयाँ बोलते हैं हिंदी में, तो छाइयाँ हो जाती है, उसको आप क्विकली जल्दी से पूरा कैसे करो, मतलब ख़त्म कैसे करो, तो बहुत वन ही tips है, बस एक छोटी सी शॉर्ट video के थ्रू मैं आप लोग को समझा रही हूँ। छाइयाँ तो ख़त्म होती है मगर उसमें टाइम लगते हैं। अगर आपको क्विकली जल्दी करना है तो मेरे पास कॉस्मेटिक प्रोडक्ट है, मैं नेक्स्ट video में उसका मैं आप लोग का रिव्यू करूँगी। वो अप्लाई कर रही हूँ, मेरे को छाइयाँ थे, कम हुए हैं बहुत ज़्यादा, और मैं ये homemade भी अप्लाई करती हूँ और वो क्रीम भी लगाती हूँ। तो मैं बताऊँगी फ़िलहाल अब जो homemade है वो मैं बताती हूँ। तो देख सकते हो फ्रेंड्स, ये आप देखो ये क्या है। ये फ्रेंड्स ये मेथी है, ये मेथी है, देख लीजिए मेथी को। ये मेथी को फ्रेंड्स मैंने रात भर भिगो के रखा है बिल्कुल। और टू स्पून मैंने मेथी दाने लिए हैं, मेथी दाने टू स्पून लेकर रात भर इसको भिगो के रखा है। और इसी मेथी दाने के जो ये पानी है ना फ्रेंड्स, ये जो पानी है एकदम सिंपल सा मैं बता रही हूँ, ज़्यादा कुछ लेंदी नहीं है। ये मेथी दाना का जो पानी है ना, ये देख लीजिए, ये जो पानी है डार्क बहुत बहुत काले काले धब्बे पड़ जाते हैं, उसके लिए भी ये फ़ायदेमंद है। और जिनके चेहरे पे छाइयाँ आ जाती है, बहुत ज़्यादा छाइयाँ छाइयाँ होती है, उनके लिए भी ये है। इस मेथी को आप क्या करो कि ये जो है ना, ये जितने भी मेथी है वाइंड है, मुझे तो खैर अच्छा लगता है, मैं आपको दिखा देती हूँ कैमरे पे ही। इस मेथी को आप खा भी सकते हो। जब आप इसको रात भर भिगो के रखिएगा इस पानी को, तो ये पानी बिल्कुल, मतलब ये मेथी बिल्कुल कड़वी नहीं लगती है। अगर जो कंटिन्यू खाते हैं मेथी उनको ये पता होगा कि उनके लिए कड़वी बिल्कुल नहीं होती है। और मैं जो जो मैं अपना अपनाती हूँ, जो मैं करती हूँ, वो आप लोग को शेयर करती हूँ, ये आप लोग को पता है। तो ये मेथी को खा लेना है आपको, टू स्पून रोज़ खाना है मेथी को। इससे आपके तो बहुत सारे प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएंगे। डायबिटीज़, जिनको भी जो जो प्रॉब्लम है आपको पता है मेथी कितना यूज़फुल है बॉडी के लिए। इस पानी को आप क्या करोगे, ये जो पानी बच गया ना मेथी के पानी, इस पानी को आप पूरे स्किन को वॉश करोगे, स्किन को धोगे। रोज़ रोज़ इस मेथी के पानी को धो लेना है अपने स्किन को, पूरे स्किन को इस पानी से। मैं टू स्पून धो लेती हूँ। और अगर रात को करना चाहो तो रात को भी आप इस मेथी के पानी से अपनी स्किन को पोंछ के सो जाइए, सुबह धो लीजिए ठंडे पानी से। और फिर थोड़ा सा पानी बचे उसको पी लीजिए। तो समझे थोड़ा सा जो पानी बचेगा उसको आप पी लीजिएगा और इसको वॉश करिए। एक महीने तक ये आप करिए। अगर आपका ये dark spot छाइयाँ चेहरे से ख़त्म ना हो जाए तो फिर आप मुझे कहिएगा। तो ये मेथी को मेथी को अब खा लेना है आपको और इसका पानी को चेहरे से वॉश करना है, चेहरे को धो लेना है। अगर आप रात भर रखना चाहते हो, सारी रात रखना चाहते हो तो रख सकते हो, मगर इस पानी को जब धोइएगा चेहरे को, चेहरे पर लगाइएगा, धो लीजिएगा पानी को। तो इसके बाद आप साबुन, फेस वॉश कुछ भी चेहरे पे अप्लाई नहीं करना है। I think दो घंटे तक चेहरे पे वैसे ही रखना है धो के। चेहरा जब सूख जाएगा, थोड़ा मेथी के पानी आपके स्किन पे सूख जाएंगे, उसके दो घंटे के बाद अगर आप चाहो तो चेहरा को धो सकते हो ठंडे पानी से। तो बहुत इजी और एंड सिंपल सा ये है और आप लोग इसको अपनाओ तो अच्छा रहेगा, ठीक है ना। तो मैं सिंपल सा और इजी वे में आप लोग को ये बता दी हूँ। I think आपको ये video अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो शेयर करिए, लाइक करिए, comment करिए। मैं नेक्स्ट video में फिर मिलती हूँ। अगर कोई भी और प्रॉब्लम हो स्किन से रिलेटिव, जो भी दिक्कत हो रही है, प्लीज़ मुझसे कंसल्ट करें, मुझसे comment सेक्शन में comment करें तो मैं उसके ऊपर video रेडी कर दूँगी। Okay friends, thank you very much.